नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir. दोस्तों बात करेंगे Hindi grammar की बात करेंगे। दोस्तों आपको पता है Hindi में अगर 30 में 30 लाना है तो grammar का जो पार्ट रहता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो सभी दोस्तों का welcome, अभिनंदन है आपके अपने यूट्यूब चैनल शिक्षक भर्ती के चैनल jaiswal coaching center पर। 30 क्वेश्चन यहाँ पे मॉक क्वेश्चन करेंगे, मॉक टेस्ट चल रहा है, सभी लोग ज्वाइन हो जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सभी मित्रों को। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं 30 क्वेश्चनों का, आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। और साथ ही साथ दोस्तों आपके CTET के सीरीज के लिए, आपको बेस्ट सीरीज के लिए आप परीक्षा ऐप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं, आपको 50% ऑफ है यहाँ पे, और साथ ही साथ वर्ग 3 के लिए भी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, बाकी फ्री क्लासेज आपको यहाँ पर यूट्यूब पर मिलती रहेंगी क्योंकि राष्ट्रहित में शिक्षा की बात करते हैं। पहला प्रश्न है, अद्भुत शब्द का समानार्थी नहीं है। देखिए अद्भुत शब्द दिया गया है, इसमें पूछा गया आपका अद्भुत शब्द का समानार्थी नहीं है। आपका आश्चर्यजनक, भयानक, अपूर्व या अद्वितीय होगा। सभी लोग कमेंट करेंगे। अद्भुत शब्द का समानार्थी नहीं है, सभी लोग कमेंट करेंगे। जी हाँ दोस्तों, देखिए अद्भुत शब्द का समानार्थी देखिए कौन सा नहीं होगा, आश्चर्यजनक होगा, अपूर्व होगा, अद्वितीय होगा, लेकिन भयानक जो है अद्भुत शब्द का समानार्थी भयानक नहीं होगा। अद्भुत शब्द का समानार्थी आश्चर्य होना, अद्भुत होना, अपूर्व, अद्वितीय होना। ठीक है, तो निगेटिव प्रश्न था, तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, भयानक हो जाएगा। दूसरा प्रश्न पूछा गया है, पापी शब्द का समानार्थी शब्द बताना है। आपका कुत्सित है, पामर है, निर्दयी है या अधम पाव है। तो पापी शब्द का क्या है समानार्थी शब्द क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे निर्दयी जो है आपका समानार्थी शब्द हो जाएगा। तीसरा प्रश्न देख रहे हैं क्या पूछा जा रहा है, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। पूछा जा रहा है दोस्तों कि फूल शब्द का समानार्थी क्या है। यहाँ पे शब्द लिखा हुआ है, ठीक है, फूल शब्द का समानार्थी शब्द नहीं है, निगेटिव प्रश्न है। सरोज, प्रसून, मंजरी या पुष्प होगा। तो फूल शब्द का समानार्थी कौन नहीं होगा, सभी लोग बताएंगे। फूल शब्द का समानार्थी देखिए फूल का क्या होता है, सरोज होता है, पुष्प होता है, ठीक है, आपका प्रसून भी होता है, लेकिन मंजरी जो है आपका फूल शब्द का समानार्थी नहीं होगा। फूल शब्द का समानार्थी क्या हो जाएगा, पुष्प, प्रसून और सरोज हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, मृषा किस शब्द का पर्याय है, मृत्यु, मित्र, मुक्ति या मिथ्या। तो जो मृषा दिया गया आपका, यह किस शब्द का पर्याय है दोस्तों, तो यह दोस्तों आपके मिथ्या का पर्याय है। नहीं कहते मिथ्या दोष लगाया यानी बेवजह, ठीक है। तो मृषा किस शब्द का पर्याय यानी पर्यायवाची है, तो मिथ्या शब्द का है। अगला प्रश्न दिया गया है कि अरविंद शब्द का पर्यायवाची बताना है। कमल, गुलाब, कचवृक्ष या केवड़ा होगा। तो अरविंद शब्द का पर्यायवाची यहाँ पे क्या हो जाएगा, सभी लोग कमेंट करेंगे। अरविंद शब्द का पर्यायवाची क्या होगा, क्या होगा, सभी लोग कमेंट करेंगे। अरविंद का पर्यायवाची कमल होता है। जी हाँ, अरविंद शब्द का स, आपका शतदल, अंबुज, सरसिज, नलिन, पुष्कर, पुंडरीक, कमल, ये आपके क्या होते हैं, अरविंद शब्द के पर यानी कमल के ये सारे पर्यायवाची हैं।
अगला प्रश्न है, अरण्य का पर्यायवाची क्या होता है? देवदारू, हरियाली, अकेला, कानन। तो अरण्य, अरण्य का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? कानन होता है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आसुर का समानार्थी होगा भूत, पापी, उद्दंड, राक्षस। न कहते असुर तो है, ठीक है, बोलते हैं ना ये तो असुर ही है, यानी कि राक्षस की बात करेंगे। तो असुर का समानार्थी क्या हो जाएगा? राक्षस हो जाएगा। और ये ऐसे प्रश्न आपके अपठित गद्यांश पद्यांश में पूछे जाने वाले प्रश्न हैं। आनंद का पर्यायवाची होगा सहकार, स्पृहा, प्रमोद या प्रमाद, ठीक है, या बी, ठीक है। देखिए आनंद का पर्यायवाची प्रमोद होता है, विनोद होता है, ठीक है, हर्ष हो गया, सुख हो गया, अमोद, मोद, प्रसन्नता, आहाद, प्रमोद, उल्लास, ये सभी क्या होते हैं दोस्तों? आनंद के पर्यायवाची होते हैं। इंद्र का पर्यायवाची क्या होगा? पुरंदर, देवासुर, महिषुर, महेश। तो सभी लोग जानते हैं इंद्र के जो पर्यायवाची पुरंदर होगा। इंद्र के पर्यायवाची और कौन कौन से हैं? तो इंद्र के पर्यायवाची आप लोग स्क्रीन पर है, सुरपति, पुरंदर, वासव, महेंद्र, देवराज, सुराधिप, शचीपति, मधवा, शक्र, सतमनु, सहस्त्राक्ष, सुरेश, मेघवाहन, सचीस, मरुत्पति, देवेंद्र, सुरेंद्र, अमरेश, मरुत्पाल, नागपति, ये सभी इंद्र के आपके पर्यायवाची हो जाएंगे। सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम है। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक कर दिया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। चपला का समानार्थी क्या होगा? कंजूस, ज्वाला, दामनी या भामनी होगा। तो चपला का समानार्थी क्या होता है? चपला का समानार्थी शब्द होता है दामनी की बात करेंगे। सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, जीभ का पर्याय है वचन, रसना, ध्वनि, जीभ। सभी लोग कमेंट करेंगे। तो जीभ का पर्याय क्या होता है? जीभ का पर्याय रसना होता है। एक आता है रसना ना पीने के लिए, ठीक है, एक रसना आता है पैकेट, बच्चों बहुत ज़्यादा यहाँ पे उसको लेते हैं रसना, ठीक है, कलरफुल होता है, अच्छा लगता है। तो जीभ का पर्यायवाची रसना भी होता है। रसना, वाणी, गिरा, रसज्ञा, ये सारे जीभ के आपके पर्यायवाची हो जाएंगे। तरंग किसका पर्यायवाची होगा? क्षीण, काया, प्रतिकृति, उर्मी। तो तरंग किसका हो जाएगा? यहाँ पे उर्म का हो जाएगा पर्यायवाची। लहरी, हिलोर, लहर, वीची, उर्म, ये सारे तरंग के पर्यायवाची हैं। पन्नग का समानार्थी शब्द क्या होगा? पिक, केसरी, पिनाक या उरग। तो पन्नग का समानार्थी शब्द क्या होता है? उरग होता है। पन्नग का समानार्थी शब्द क्या हो जाएगा दोस्तों? यहाँ पर उरग हो जाएगा। और शेषनाग, भ्याल, अही, भुजंग, फड़ीस, उरग, नाग, शारंग, ये सारे उरग के क्या हो जाएंगे? शेषनाग के सारे पर्यायवाची हैं। I hope ये सारे क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ रहे होंगे। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है कि दिए गए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द की पहचान करना है। ऐसे ही पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में। तुरंग, मृगेंद्र, मृगराज, व्याघ्र। तो देखिए आप लोग देखेंगे मृगेंद्र, मृगराज, व्याघ्र, ये किसके पर्यायवाची हैं? तीनों ये दोस्तों किसके पर्यायवाची हैं आप लोग देख पा रहे हैं। मृगराज, व्याघ्र, मृगेंद्र, केहरि, केसरी, वनराज, सिंह, सादुल, हरि, मृगराज, शेर हरि, ये सारे पर्यायवाची हैं। लेकिन आपका तुरंग ये क्या हो जाएगा? भिन्न हो जाएगा। और ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं।
हिमांशु का पर्यायवाची शब्द बताना है, कलकंठ, चंद्रमा, रत्नाकर, उत्कृष्ट। तो सभी लोग जानते हैं हिमांशु का पर्यायवाची चंद्रमा हो जाएगा। हिमकर, निशाकर, छपानाथ, चंद्रमा, चंद्र, निस्वत, ये सारे क्या हो जाएंगे? हिमांशु के पर्यायवाची हो जाएंगे। जानवी का पर्यायवाची क्या होगा? जानवी एक नायिका है, नाम भी होगा, आपको पता होगा, जानवी कपूर, ठीक है। इनके पर्याय, इनके नाम का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? संसार, जानने वाला, जहन्नुम होगा या आपका सुरसरी होगा, ठीक है। तो जानवी का यहाँ पे पर्यायवाची सुरसरी या सुरसरिता हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं क्या क्या है, अलकनंदा, भागीरथी, मंदाकिनी, ठीक है, ध्रुवनंदा, सुरसरी, सुरसरिता, गंगा, ठीक है, देवनदी, देवपागा, विष्णुपदी, ये सारे आपके क्या है, किसके पर्यायवाची है? जानवी के पर्यायवाची है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कानन शब्द का पर्यायवाची नहीं है, निगेटिव प्रश्न है। कानन शब्द का पर्यायवाची जंगल नहीं है, विपिन नहीं है, अरण्य नहीं है या इनमें से कोई नहीं। सभी लोग कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। और आज को, आज की क्लास में 30 में से आपका कितना स्कोर है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आप लोगों को। तो कानन शब्द का पर्यायवाची, देखिए कानन शब्द का पर्यायवाची जंगल भी होता है, विपिन भी होता है, अरण्य भी होता है, अर्थात इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। जंगल, अरण्य, वन, अटवी, ठीक है, कांतार, विपिन, ये सारे अरण्य के पर्यायवाची होते हैं। अगला प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी को पहचानना है। दर्शनाभिलाषी, दर्शनाभिलाषी, देखिए दर्शनाभिलाषी दिया गया है और इसमें बताना कि शुद्ध दर्शनावाल, दर्शनाभिलाषी कौन सा होगा। आपका कमेंट, आपका फीडबैक स्वरमान है, आपका कमेंट आ चुका है, मैं रीड कर पा रहा हूँ। सही आपका हो जाएगा दर्शनाभिलाषी, बी ऑप्शन होगा, जो आपका दर्शनाभिलाषी ये आपका शुद्ध रूप में दिया हुआ है। और ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे, कोई आपके गद्यांश पद्यांश से शब्द दे दिया जाएगा, पूछे जाएगा इसका शुद्ध वर्तनी करके बताइए, ठीक है। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द होगा अतिशयोक्ति, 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 अतिशयोक्ति। तो अतिशयोक्ति आपने अलंकार पढ़ा होगा, तो वही अतिशयोक्ति आपका शुद्ध रूप बताना है। तो अतिशयोक्ति का शुद्ध रूप क्या हो जाएगा? अतिशयोक्ति, यानी दोस्तों पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। पहला होगा या दूसरा होगा? यहाँ पे दूसरा दिया गया है। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है अतिशयोक्ति का क्या पहला सही होगा या दूसरा होगा, कमेंट बॉक्स में फटाफट बताते चलिए। अगला प्रश्न है, शब्द का शुद्ध रूप बताना है। आगामी, आगमी, आगामी या अगमी होगा, तो शब्द का शुद्ध रूप बताना है। सभी लोगों को कमेंट है, बहुत बहुत धन्यवाद। शब्द का शुद्ध रूप बताना है आगामी, तो आगामी में तीनों आपके गुरु होते हैं, लघु नहीं होते, तीनों गुरु होते हैं, बड़े होते हैं, आगामी तीनों बड़े होते हैं, ठीक है, आगामी यहाँ पे शुद्ध हो जाएगा। अगला है शुद्ध रूप का चयन करना है, पैतृक, पैतृक या पैरतक हो गया, पैतृक, पैतृक। देखिए पैतृक सभी लोग जानते हैं शुद्ध रूप क्या होता है हमारा, पैतृक होता है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये आपके अपठित गद्यांश पद्यांश से लिए जाएंगे प्रश्न और वहां से पूछे जाएंगे कि सही रूप बताइए। अब देखिए ऐतिहासिक को सही हम कैसे लिखते हैं, ठीक है, ऐतिहासिक, देखिए ऐतिहासिक है, ऐतिहासिक नहीं है, आपको ए में नहीं जाना, हमें ऐ में जाना है। आपने गाना भी सुना होगा, ऐ काश कहीं ऐसा होता कि दो दिल होते सीने में, ये गाना आपने सुना होगा। तो वहाँ पे क्या बोला गया, आपने देखा होगा अयकाश, यानी अय बोला जाता है, तो यहाँ पे ऐतिहासिक होगा। क्या हो जाएगा? ऐतिहासिक, यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों, सॉरी डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, सी में तो आपका ए दिया हुआ है, हमें चाहिए ऐतिहासिक, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सा शब्द जो है शुद्ध वर्तनी में बताना है। सभी लोग कमेंट करेंगे 23 नंबर का क्या सही होगा, शुद्ध वर्तनी बताना है कौन सा है। प्रतिनिधि का, प्रतिनिधि का शुद्ध वर्तनी यहाँ पे क्या होगा, प्रतिनिधि कैसे लिखा जाता है, प्रतिनिधि लिखा जाता है या प्रतिनिधि, तो प्रतिनिधि में सबु सभी जो है आपके क्या होते हैं, लघु होते हैं, लघु यानी सभी छोटे होते हैं, प्रतिनिधि, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का सपोर्ट लाजवाब उम्दा है दोस्तों। इनमें से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है, घृत, आंसू, दुग्ध या अतिन। तो सभी लोग जानते हैं आपका, ठीक है, घृत हो गया, दुग्ध हो गया, अतिन हो गया, ये सब, ये सभी क्या हमारे संस्कृत से डायरेक्टली लिए गए हैं, यानी सभी तत्सम कहलाएंगे। लेकिन जो आंसू है ये हमारा तद्भव में दिया हुआ है, तो आंसू आपका तत्सम में नहीं आएगा। अगला प्रश्न है, देश में जन्मा शब्द कहलाता है। जो शब्द देश में जन्मे हैं उन्हें क्या विदेशी बोलते हैं, देशज, आगत या इनमें से कोई नहीं। तो सभी लोग जानते हैं जो देश में जन्मा है वह देशवासी कहलाएगा, जो व्यक्ति देश में जन्मा है वह देशवासी कहलाता है। तो जो शब्द देश में जन्म लेते हैं वह शब्द भी आपके देशज शब्द कहलाते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। अगला प्रश्न है, गाड़ी शब्द है, गाड़ी आपका देसी है, आगत है, विदेशज है, विदेशी है। आपका कमेंट, आपका फीडबैक सम्मान है, आपका कमेंट चाहूँगा, आपका फीडबैक चाहूँगा। jaiswal sir चाहते हैं कि आज आप 30 में से बिल्कुल 25 प्रश्न कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। तो गाड़ी शब्द सभी लोग जानते हैं दोस्तों, ये हमारा देसी शब्द कहलाएगा। जी हाँ, देसी शब्द में आएगा। तीन प्रश्न और है, लाटेस्ट प्रश्न देख लेते हैं। विदेशी भाषा से आए शब्दों को क्या कहते हैं? ऐसे शब्द जो दोस्तों जो विदेश से आए हुए हैं, जी हाँ, विदेश से, विलायती से आए हुए हैं, पर कहते हैं ना पहले जमाने, वो विलायत से आया हुआ है, ये विलायत पढ़ने गया है, यानी विदेशी भाषा सीख कर आया है। तो विदेशी भाषा से आए शब्दों को क्या कहते हैं? देसी, यौगिक, आगत या देशज। अगर विदेशी शब्द अगर दिया होता या विदेशज दिया होता तो हम विदेशी कहते, लेकिन यहाँ पे आगत शब्द जाएगा। विदेशी भाषा से सीखे या विदेशी भाषा से आए शब्दों को आगत शब्द यहाँ पर कहेंगे। अगला प्रश्न है, मुस्लिम शासन के प्रभाव से आया शब्द, यानी जो मुस्लिम के शासन से बाबर के जमाने में वो शासन था, उस शासन के प्रभाव से जो आए शब्द हैं वह रेल है, हवालात है, गिलास है या बाड़ा है। तो दोस्तों जो हवालात शब्द है, मुस्लिम का जब शासन आया तो हवालात में सभी कैदियों को डालने लगे, मुस्लिम शासन के प्रभाव से ये हवालात शब्द आया है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, शब्दों में फारसी शब्द का उदाहरण बताना है। फारसी, फांसी नहीं लगाना भैया, अल्लाह, आवाज, अक्ल और औरत। हम बात कर रहे हैं फारसी शब्द की बात कर रहे हैं। फारसी शब्द यहाँ पे आवाज आएगा। भैया ये बताइए, जब फांसी लगती है तो एक आवाज सी आती है, बिल्कुल जी हाँ, फांसी लगती है आवाज आती है, यानी कि फारसी जो हो जाएगा यह क्या हो जाएगा, आवाज जो शब्द है हमारा फारसी हो जाएगा। ये मॉक क्वेश्चन आ गया। जी हाँ दोस्तों, मॉक क्वेश्चन आ गया आप सभी के लिए। मॉक क्वेश्चन करेंगे सभी लोग कि निम्नलिखित शब्द समूहों में देशज शब्द का उदाहरण बताना है। समय, मलेरिया, डोंगू, ए, डोंगी, चेला, भात, अन्नाश, पैसा, बोट। ये आपको बताना है कि कौन सा समूह देशज शब्द का है। आपको कमेंट के फीडबैक के माध्यम से बताना है और हम जानना चाहेंगे, jaiswal sir जानना चाहेंगे, ये परिवार जानना चाहता है कि आपका स्कोर आज की क्लास पे क्या है। सभी दोस्तों को शुभ रात्रि, जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।